डियर स्टूडेंट, इस वीडियो लेक्चर में जिस पेपर को हम आज डिस्कस करने वाले हैं वह पेपर बीएससी प्रथम वर्ष का एग्जामिनेशन ईयर है 2023, फाउंडेशन कोर्स का पेपर है पेपर फर्स्ट, जो कि रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर मध्य प्रदेश में दिनांक 18 मई 2023 को हुआ था। उस पेपर के 50 हिंदी के प्रश्न और 50 अंग्रेजी के जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे उसके सॉल्यूशन इस वीडियो के अंदर हम अब देखने वाले हैं। तो लास्ट तक आप मेरे साथ बने रहिएगा और हम लोग 50 क्वेश्चन हिंदी और 50 क्वेश्चन इंग्लिश के सॉल्यूशन को डिस्कस करने वाले हैं। तो आप यह उस पेपर का फ्रंट पेज देख रहे हैं। अब हम आ जाते हैं वन बाय वन क्वेश्चन की तरफ। आपको स्क्रीन पर क्वेश्चन कुछ साफ दिखाई दे रहे होंगे। वैसे हर क्वेश्चन को मैं रीड करूँगा, पढ़ूँगा और उनके आंसर की तरफ चलेंगे। पहला प्रश्न आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा, मातृभूमि किस युग की कविता है? तो साथियों पहले प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा मातृभूमि द्विवेदी युग की कविता है, यानी प्रश्न क्रमांक पहले का आंसर ए सही होगा। दूसरा प्रश्न है रत्नाकर शब्द का समानार्थी शब्द क्या है? तो दूसरे का बी हो जाएगा समुद्र। रत्नाकर का समानार्थी शब्द समुद्र होता है। साथियों तीसरा प्रश्न दिया हुआ है यहाँ पर गुप्त जी का प्रिय छंद कौन सा है? थोड़ा मैं इसको जूम कर देता हूँ, आपको क्लियर दिखाई देगा प्रश्न। प्रश्न क्रमांक तीन, गुप्त जी का प्रिय छंद कौन सा है? तो साथियों इसका करेक्ट आंसर ए हरिगीति का गुप्त जी का प्रिय छंद है। प्रश्न क्रमांक चार, शतरंज के खिलाड़ी का क्या उद्देश्य है? तो प्रश्न क्रमांक चार का करेक्ट आंसर है शतरंज के खिलाड़ी का उद्देश्य है सचेत करना, यानी चौथे का आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक पांचवा आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा, वाजिद अली शाह के बंदी बनाए जाने का मिर्जा और मीर को कोई मलाल नहीं था, क्योंकि उसके पीछे चलते हैं ऐसा क्या कारण था? तो उसके ऑप्शन यहाँ पर आपके पेपर में दिए हुए हैं। ऑप्शन जो दिए हुए उनमें वे उनसे ईर्ष्या करते थे, अंग्रेजों के समर्थक थे। तो यहाँ पर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, वाजिद अली शाह से अधिक महत्वपूर्ण शतरंज का बादशाह था। आगे चलते प्रश्न क्रमांक छः, अंग्रेजी सेना का लखनऊ में प्रवेश करने का मुख्य कारण क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर है सी ऑप्शन, लखनऊ पर अधिकार करने के लिए। प्रश्न क्रमांक सात, उपन्यास सम्राट किसे कहा जाता है? तो साथियों आप लोग जानते हैं मुंशी प्रेमचंद्र को उपन्यास सम्राट कहा जाता है। तो सातवें का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक आठ, अन्न की अधिष्ठात्री देवी किसे कहा गया है? तो यहाँ पर आठवें का बी करेक्ट आंसर है, इला को अन्न की अधिष्ठात्री देवी कहा गया है।
अब चलते साथियों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। जीप पर सवार इल्लियाँ पाठ में लेखक कौन है? तो जीप पर सवार इल्लियाँ जो आपके सिलेबस में दिया हुआ है उसके पाठ के लेखक है शरद जोशी, जो कि जिनका मूल स्थान या जन्म स्थान कह सकते हैं मध्य प्रदेश का उज्जैन शहर है। तो जीप पर सवार इल्लियाँ पाठ के लेखक कौन है? तो शरद जोशी। प्रश्न क्रमांक दस, पब्लिसिटी का तात्पर्य क्या है? तो पब्लिसिटी का आप लोग जानते हो प्रचार प्रसार करना। तो दसवें का करेक्ट आंसर सी। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, शरद जोशी को 1990 में कौन सा पुरस्कार मिला था? तो प्रश्न क्रमांक ग्यारह का करेक्ट आंसर ए, शरद जोशी को 1990 में पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा गया था। प्रश्न क्रमांक बारह, शरद जोशी की मुख्य लेखन शैली कौन सी है? तो साथियों आप लोग जानते हैं हास्य व्यंग प्रधान शरद जोशी की मुख्य लेखन शैली है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। हम आ जाते हैं प्रश्न क्रमांक तीस, ते, थर्टीन तेरवा, जीप पर सवार इल्लियाँ पाठ में किस पर व्यंग किया गया है? तो जीप पर सवार इल्लियाँ पाठ मुख्यतः सरकारी कर्मचारियों के ऊपर बेस्ड है, सरकारी कर्मचारियों के ऊपर आधारित है। तो तेरहवें का आंसर सी हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चौदह, रामायण की रचना मूल पाठ, मूल पाठ जो है रामायण की जो रचना है वह क्या है, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो रामायण जो महाकाव्य है या महाग्रंथ जिसे कह सकते हैं वह वाल्मीकि जी के द्वारा लिखा गया है। प्रश्न क्रमांक पंद्रह, मूल रामायण की रचना किस भाषा में की गई है? तो हम लोग अच्छे से जानते हैं, पंद्रहवें का करेक्ट आंसर संस्कृत यानी कि सी ऑप्शन हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक सोलह, रामचरितमानस किस भाषा में लिखा हुआ है? तो रामचरितमानस जो कि तुलसीदास के द्वारा रचित है वह अवधी भाषा में लिखा हुआ है। नेक्स्ट है साथियों प्रश्न क्रमांक सत्रह, रामचरितमानस, या थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया क्वेश्चन में, रामचरितमानस के प्रथम कांड का नाम क्या है? तो प्रथम कांड का नाम यहाँ पर हो जाता है बाल कांड। प्रश्न क्रमांक अट्ठारह, उत्साह निबंध के लेखक कौन है? तो रामचंद्र शुक्ल जो है वो उत्साह निबंध के लेखक है। तो अट्ठारहवें का करेक्ट आंसर सी। उन्नीसवां प्रश्न, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म कहाँ हुआ था? तो उन्नीसवें का करेक्ट आंसर है बी, बस्ती उत्तर प्रदेश में हुआ था। प्रश्न क्रमांक बीस, आचार्य शुक्ल के समस्त निबंध किस पुस्तक में संकलित है? तो बीसवें का करेक्ट आंसर है ए, चिंतामणि। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट की तरफ, प्रश्न क्रमांक इक्कीस। साथियों क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ यदि हम चलते हैं तो इसमें देखते हैं निम्न में से कौन सा निबंध आचार्य रामचंद्र शुक्ल का नहीं है। तो यदि इक्कीसवें का करेक्ट आंसर देखें तो यहाँ पर बी हो जाएगा, बुद्ध चरित्र जो है वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा निबंध नहीं लिखा गया है। कार्य में आनंद अनुभव करने वाले को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, तो यहाँ पर कहा जाता है साहसी कहा जाता है, यानी कि बी आंसर इसका कर, करेक्ट हो जाएगा। तो बाईसवें का करेक्ट आंसर बी।
कर्म में आनंद, सॉरी साथियों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है। ट्वेंटी टू, कर्म में आनंद अनुभव करने वाले को क्या कहते हैं? तो कर्म में जो आनंद को अनुभव करता है उसको हम बोलते हैं कर्मण्य। क्या कहते हैं साथियों? इसका डी आंसर हो जाएगा, कर्मण्य कहा जाता है। करेक्ट कर लेगा उसको। ट्वेंटी थ्री, उत्साह निबंध की भाषा क्या है? तो ट्वेंटी थ्री का डी हो जाएगा खड़ी बोली। ट्वेंटी फोर, दिनकर को किस महाकाव्य के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो साथियों इसके बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन में आपको बता दूं, मैं हल्का सा डिटेल में बता दूं तो 24 का आप आंसर करेक्ट हो जाएगा सी, उर्वशी। यह जो इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उर्वशी के लिए, उर्वशी महाकाव्य के लिए 1972 में मिला था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ आ जाते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 25, भारत में एकता निबंध दिनकर जी के किस पुस्तक से लिया गया है? तो ट्वेंटी फिफ्थ का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, हमारी सांस्कृतिक एकता पुस्तक से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, प्रश्न क्रमांक 26 की तरफ चलें तो 26 का प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं में दिनकर जी की रचना कौन सी है? तो भारत एक है, यह दिनकर जी की रचना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, भारतीयों को एकता में बांधने का मुख्य सूत्र क्या है? तो ट्वेंटी सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा भी भाषा, बी ऑप्शन करेक्ट है, भाषा। प्रश्न क्रमांक 28, दिनकर जी का जन्म बिहार के किस जिले में हुआ था? तो 28वें प्रश्न का करेक्ट आंसर है सी, बेगूसराय में हुआ था। कब हुआ था साथियों? 23 सितंबर 1908 को। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ आ जाते हैं हम लोग साथियों। प्रश्न क्रमांक यदि 29 देखें तो वह क्या दिया हुआ है? वह दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना दिनकर जी की नहीं है। तो 29 का यदि हम लोग करेक्ट आंसर देखें तो इसका आंसर हो जाएगा ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों मधुशाला। कौन से साथियों? मधुशाला नहीं है। तो निम्नलिखित में से दिनकर जी कौन सी रचना नहीं है? तो मधुशाला। मधुशाला किसकी है? अमिताभ बच्चन जी के पिताजी जो हरिवंश राय बच्चन है, उनकी ये कविता है या उनका एक संग्रह है। संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? तो तीसरे प्रश्न का correct answer C, Ramdhari Singh Dinkar. Question number thirty first, Adi Shankaracharya का जन्म कहाँ हुआ? तो याद रखना साथियों, कलाड़ी केरल में हुआ। कहाँ पे हुआ? कलाड़ी केरल में हुआ। थर्टी टू, शंकराचार्य जी के गुरु का नाम क्या था? बत्तीसवें प्रश्न का correct answer D, Govind Bhagavad Pad था। क्या था साथियों? Govind Bhagavad Pad. Question number thirty three, Acharya Shankar किस मत के अनुयायी थे? तो थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा शैव मत के अनुयायी थे। थर्टी फोर, ब्रह्मसूत्र के रचयिता कौन हैं? तो थर्टी फोर का करेक्ट आंसर सी, बादरा बादरायण व्यास। कौन है साथियों? C correct answer Badarayana Vyas. Question number thirty five, Adi Shankaracharya ने कितने पीठों की स्थापना की थी? तो भारत के चारों कोनों में चार फीट की स्थापना आदि शंकराचार्य के द्वारा की गई थी। तो पैंतीस का करेक्ट आंसर चार हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, थर्टी सिक्स, केसरी किसका पर्याय है? तो थर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर सिंह हो जाएगा। क्या साथियों? सिंह। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, अमी किसका पर्याय है? तो अमी अमृत का पर्याय है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में अमी जो है वो अमृत का पर्याय हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, रत्नाकर किसका पर्याय है? तो साथियों यदि हम देखें तो थर्टी एट वाला जो क्वेश्चन है रत्नाकर, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। ये क्वेश्चन नंबर टू भी था और क्वेश्चन नंबर थर्टी एट भी हुआ है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, समुद्र। एक ही प्रश्न इस पेपर में दो बार आया, समुद्र हो जाएगा। अच्छा प्रश्न दिख रहा है मुझे। नेक्स्ट थर्टी नाइन, सौदामिनी का अर्थ बताइए। तो थर्टी नाइन का यदि हम आंसर देखें तो साथियों इसका सौदामिनी का करेक्ट आंसर यदि हम चलें तो आकाशीय बिजली होता है। जो आकाशीय बिजली होती है बरसात के दौरान हम लोग देखते हैं, उसको सौदामिनी के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर आकाशीय बिजली तो शब्द आपको दिखाई नहीं दे रहा, तो अगला शब्द क्या दिखाई दे रहा? बिजली। तो थर्टी नाइन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी। यदि आकाशीय बिजली आता है तो वो है, और बिज-, आकाशीय बिजली नहीं है तो बिजली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, विभावरी का क्या अर्थ है? तो चालीसवें का करेक्ट आंसर होता है वैसे तो विभावरी का करेक्ट वर्ड यदि हम लोग देखें तो तारों वाली रात। तो यहाँ पर तारों वाली रात नहीं है तो आपको क्या वर्ड दिखाई दे रहा है? रात्रि। तो चालीसवें करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, उत्थान का विलोम क्या है? तो आप लोग जानते हैं उत्थान का विलोम पतन, यानी बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं फोर्टी टू, उपलब्ध का विलोम क्या होगा? तो फोर्टी टू का ए अनुपलब्ध हो जाएगा। फोर्टी थ्री, उन्मीलन का विपरीत वर्ड क्या है? तो फोर्टी थ्री का ए निमीलन हो जाएगा। फोर्टी फोर क्वेश्चन नंबर, ग्रस्त का विलोम क्या है? तो ग्रस्त का विलोम आप क्या कहोगे? संन्यास। तो फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। अब चलते साथियों क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव की तरफ। वह स्त्री जिसका पति विदेश से लौटा हो उसके लिए क्या वर्ड आता है? आगात पति का। क्या आता है साथियों? आगात पति का। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, भगवान बुद्ध ने अपना पहला धर्म उपदेश कहाँ दिया था? तो फोर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर बी सारनाथ में दिया था। कहाँ दिया था साथियों? सारनाथ में दिया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन की तरफ चलते हैं। हिंदी को राजभाषा कब घोषित किया गया? साथियों इस प्रश्न में पूरा डाउट है। क्यों डाउट है उसकी तरफ चलते हैं। यहाँ जो आपको चारों ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं वो हमें कहीं ना कहीं इनकरेक्ट लगते हैं, क्योंकि हमने जब इसको सर्च किया है, पढ़ा है, समझा है, पुस्तकों में देखा है, तो हमें जो ऑप्शन करेक्ट दिखा है वो चौदह सितंबर 1949 को। क्या साथियों? चौदह सितंबर 1949 को, यानी उन्नीस सौ पचास यदि हम लोग कहें तो उस दिन हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था। तो चार ऑप्शन डाउटफुल है, इसलिए यहाँ पर मैं किसी भी ऑप्शन के साथ नहीं जाऊंगा और मैं करेक्ट आंसर बता रहा हूँ आपको 14 सितंबर 1949। क्वेश्चन नंबर 48, इसीलिए हम क्या कहते हैं कि 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। 48 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। मनुष्यों के भावों की अभिव्यक्ति का माध्यम क्या है? तो भाषा हो जाता है। नेक्स्ट है 49, उत्तर प्रदेश की आंचलिक बोली कौन सी है? तो 49 का करेक्ट आंसर अवधी। पचासवां प्रश्न, भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों को स्थापित होना किसका प्रभाव कहलाता है? तो पचासवां करेक्ट आंसर वैश्वीकरण। क्या कहलाता है साथियों? वैश्वीकरण। तो साथियों ये तो थे आपके हिंदी के 50 प्रश्नों के आंसर। अब हम चलते इंग्लिश की तरफ। यदि आप रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय के अतिरिक्त दूसरे विश्वविद्यालय में भी अध्ययन कर रहे हैं तो ये पेपर आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, क्योंकि अभी हमने जो पेपर देखे अलग-अलग यूनिवर्सिटी के, डीएवी के देखे हमने, इसके अलावा हमने, अ, छत्रसाल यूनिवर्सिटी के पेपर देखे, पिछले साल के विक्रम के देखे, बरकतुल्ला के जो पेपर देखे, उनमें इनसे बहुत सारे क्वेश्चन मैच करते हैं, यानी उनसे रिलेटेड क्वेश्चन बिल्कुल आते हैं। तो आप इन क्वेश्चन को जरूर पढ़ के जाइएगा, समझ के जाइएगा। अब चलते हैं हम 50 इंग्लिश के प्रश्नों की ओर। विद्यार्थियों अब हम आ गए हैं यहाँ पर इंग्लिश के 50 प्रश्नों की ओर। पेपर आपको सेकंड दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, बीएससी सेकंड, अ, बीएससी प्रथम वर्ष FIRST YEAR एग्जामिनेशन 2023। यह पेपर 18 मई 2023 को हुआ है और यह रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय का पेपर है। फाउंडेशन कोर्स का पेपर यदि हम लोग कहें तो सेकंड है, नाम है इंग्लिश लैंग्वेज इंडियन कल्चर। और साथियों मैं थोड़ा सा आपको डिटेल ये बता दूं कि आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मिलाकर आपको 35 मार्क्स लाना होंगे, यानी हम कहें तो 17 नंबर आपको हिंदी में लाना होंगे और 18 नंबर आपको इंग्लिश में लाना होंगे। दोनों लाने के बाद ही आप पास माने जाएंगे। तो 100 में से आपको कितने चाहिए? 35 मार्क्स चाहिए। अब हम चलते हैं यहाँ पर वन बाय वन क्वेश्चन की तरफ। साथियों 50 प्रश्न आपने अभी हिंदी के देखे, अब हम चल रहे हैं 50 प्रश्न इंग्लिश की तरफ। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए कुछ क्वेश्चन को मैं स्किप करके भी चल सकता हूँ, क्योंकि मैं पूरा यदि क्वेश्चन बड़ा होगा तो उसको हम रीड आउट ना करेंगे, ना पढ़ते हुए सीधा ऑप्शन को बताते हुए चलेंगे। इसी स्थिति में आप वीडियो को, अ, पॉज करके रोक कर उस क्वेश्चन को पढ़कर समझकर उसका आंसर देख लीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है, Lenin belongs to which village, यानी लेनिन जो है वो कौन से गांव में रहता था। तो यहाँ पर दिख रहा है कोप्पल विलेज। कौन सा विलेज साथियों? कोप्पल विलेज। तो पहले का आंसर सी हो जाएगा। Uh, nations is broken up into fragments by, तो दूसरे का बी हो जाएगा डोमेस्टिक वॉल। क्या है साथियों? डोमेस्टिक वॉल। प्रश्न क्रमांक 3, where did Mahatma Gandhi receive his primary educations. प्रश्न बहुत अच्छा है, महात्मा गांधी की प्राइमरी एजुकेशन कहाँ पे हुई थी, प्राथमिक शिक्षा कहाँ पे हुई थी? तो देखो ऑप्शन बहुत अच्छे दिए इन्होंने, राजकोट, पोरबंदर, बीकानेर और गुजरात। तो साथियों गुजरात इसका करेक्ट आंसर हो सकता है, पर यदि उसने बात कर ली है तो गो-, राजकोट कहाँ पर आता है? तो गुजरात के अंदर राजकोट आता है। तो करेक्ट आंसर साथियों इसका राजकोट होगा। तीसरा करेक्ट आंसर ए हो जाएगा।
प्रश्न क्रमांक चार, अमंग ऑल ट्री इज, एक फिलिंग द ब्लैंक्स दिया हुआ है, इसको यहाँ पर आपको एक वर्ड फिलअप करना है। तो चौथे का करेक्ट आंसर यहाँ हो जाएगा मार्गोसा ट्री। क्या हो जाएगा? मार्गोसा ट्री। चौथे का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। पांचवा, which historical period was converted by the book the wonder that was India. A L Basham के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है ये, the wonder that was India. तो पांचवा करेक्ट आंसर यहाँ हो जाएगा हड़प्पा कल्चर की बात हो रही है। यानी ये यदि मैं कहूँ तो इस पुस्तक के अंदर जो पूरा सिनेरियो बताया गया ए एल बाशम के द्वारा, वो 3000 बीसी से पंद्रह सौ पैंसठ एडी के बीच का बताया गया। और यदि हम देखें तो हड़प्पा का जो कल्चर है वो भी 3000 बीसी से लगभग 1600 के एडी के बीच में रहा है। तो मुझे जो ऑप्शन वो करेक्ट लगता है वो पांचवें का ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं साथियों प्रश्न क्रमांक सिक्स की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स। यहाँ पर दिया हुआ बहुत अच्छा सा प्रश्न है, who was the son of the Bhishma and Hidimba. इसका आंसर तो आप लोगों को याद होना चाहिए, फिर भी मैं आपको आंसर बता देता हूँ। छठे का आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी घटोत्कच। अब ये सातवां प्रश्न मैं आप लोगों के लिए छोड़ूंगा, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप बताइएगा कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। प्रश्न है comprehensions is a step process, क्योंकि मैंने जब इसको पढ़ा है तो कुछ जगह मुझे फोर दिखा है, कुछ जगह मुझे फाइव दिखा है, तो थोड़ा सा डाउटफुल कंडीशन है, इसलिए सेवन्थ का आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताइएगा। वैसे आंसर इसका फोर होना चाहिए। कुछ बुक में मुझे फोर दिखा है, कुछ में मुझे थ्री दिखा है, कुछ में मुझे टू दिखा है और कुछ में फाइव भी दिखा है और कुछ में सेवन दिखा है। तो यहाँ पर थोड़ा डाउटफुल कंडीशन है इस क्वेश्चन के लिए। प्रश्न क्रमांक आठ, the main aim of comprehensions test is, तो आठवें का ए आंसर हो जाएगा test the ability of understand and the remember. आठवें का ए आंसर इसका करेक्ट है। नौवे का a person who has been appoint to attend a conference, तो नौवे का सी हो जाएगा डेलीगेट्स। प्रश्न क्रमांक दस, दसवां एक फिलिंग द ब्लैंक्स दिया हुआ है। दसवें में यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर bitten, Neha was bitten by a snake, दसवें का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न क्रमांक ग्यारहवा, can you please help me pick out, एक फिलिंग द ब्लैंक्स दिया हुआ है, birthday present for my father, तो इलेवन का करेक्ट आंसर यहाँ हो जाए A, pick out a birthday present for my father, तो ग्यारहवें का ए आंसर करेक्ट होगा। Twelve, a person who loved money but hate spending it is, कहने का मतलब ये कि एक ऐसा व्यक्ति जो पैसे को बहुत ज़्यादा अधिक महत्व देता है, प्यार करता है, किंतु उसको खर्च नहीं करता है, तो आप उसको लिए क्या बढ़ाता है, कंजूस। क्या बोलते हैं साथियों आप लोग, कंजूस। तो यहाँ बारहवें का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मिसर वर्ड बोला जाता है अंग्रेजी में उसके लिए। तेरहवा, she love to write a, क्या आएगा, डायरी। तो अब यहाँ पर डायरी की करेक्ट स्पेलिंग क्या है, तो तेरह का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर चौदह, words opposite in meaning are called, यानी अपोजिट वर्ड के लिए क्या आता है अंग्रेजी में? एंटोनिम्स कहा जाता है। तो चौदह का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। पंद्रह, we add prefix to the, prefix कहाँ पे लगाया जाता है? नाम से समझ में आ रहा है, प्रीफिक्स, प्री मतलब पहले, तो स्टार्ट, तो पंद्रह का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। अब चलते साथियों प्रश्न क्रमांक सोलह की ओर हम लोग। प्रश्न क्रमांक सोलह आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अब, और उसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Synonym of the word eligible, eligible का सिनोनिम्स क्या होगा? तो सोलह का बी हो जाएगा साथियों यहाँ पर, तो सोलह का correct answer A fit, eligible का हो जाएगा फिट। एलिजिबल का मतलब होता है पात्रता, और फिट यहाँ पर इसका करेक्ट वर्ड होगा। Retain, hold, asset and assets, assets are antonyms of, तो सत्रहवें का प्रश्न का थोड़ा सा डाउटफुल है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। आगे चलते प्रश्न क्रमांक अट्ठारह, words with different meaning but similar pronunciations, मतलब ऐसे वर्ड जिसका मतलब मीनिंग तो सेम होता है पर उसका हम जब प्रोनाउंसिएशन करते हैं, मतलब उसको जब बोलते हैं, प्रोनाउंसिएशन करते हैं, तो प्रोनाउंसिएशन उसका, अ, एक जैसा आता है। जैसे हमने डायरी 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 लिखते हैं तो एक जैसा प्रोनाउंसिएशन आता है, तो उसके लिए क्या आता है? उसके लिए अट्ठारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा होमोफोन्स। प्रश्न क्रमांक उन्नीस, अच्छा सा प्रश्न है, फिलिंग द ब्लैंक से, इसका करेक्ट आंसर उन्नीस का ए हो जाएगा। बीसवां प्रश्न है, उसका करेक्ट आंसर भी साथियों यहाँ पर ए हो जाएगा। उन्नीस का भी ए और बीस का भी ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, I am having a toothache, तो इट इज अ, तो यहाँ पर हो जाएगा इक्कीसवें का ए कॉमन नाउन। आगे चलते साथियों question number twenty two, the life history of a person is, twenty two का करेक्ट आंसर क्या कहा जाता है उसके लिए? बायोग्राफी, यानी सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ट्वेंटी टू का correct answer C. Twenty three, pick out uncountable noun, तो कार काउंटेबल है, ट्री काउंटेबल है, कंट्री काउंटेबल है, हेयर जो होते हैं वो अनकाउंटेबल है, तो ट्वेंटी थ्री का बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, यहाँ पर, अ, हर सेल्फ के लिए क्या आएगा? तो रिफ्लेक्टिव, सॉरी साथियों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस कहेंगे उसको। पच्चीसवां प्रश्न, पच्चीसवें प्रश्न की तरफ चलें तो Ram is the tall, A correct answer है, बाय इन द क्लास, तो ट्वेंटी फाइव का ए आंसर करेक्ट होगा। ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट आंसर इपिक इज, तो ये लॉन्ग स्टोरी होती है, तो 26 का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। साथियों क्वेश्चन नंबर 27 यदि हम लोग देखें तो जो क्वेश्चन दिया, Vivekananda divine concentrations influenced the western countries, तो 27 का करेक्ट आंसर ए ट्रू हो जाएगा। 28, द माइंड विदाउट फियर, ये पोएम किसके द्वारा लिखी गई? तो आप लोग अच्छे से जानते हैं। 28 का करेक्ट आंसर रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा, तो 28 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। 29, 29 की तरफ चलें तो डेप्थ ऑफ ट्रूथ सिग्निफाइज, तो 29 का correct answer C, to speak with complete sincerity of heart. प्रश्न क्रमांक 30, in the essay the wonder that was India A L Basham shows his belief in the countries of Indian civilization, तो तीसरे का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। Thirty first, my father lives in that house, family is a, तो 31 का correct answer C collective noun. चलते हैं क्वेश्चन नंबर 32 की तरफ। 32 में जो करेक्ट आंसर आएगा, क्वेश्चन आप रीड करिएगा, 32 का बी हिमसेल्फ हो जाएगा। क्या हो जाएगा साथियों? Be himself. 33, iron is heavier than wood, तो 33 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। 34, इन समर सन क्या होना चाहिए? शाइन, तो शाइन्स आना चाहिए, सी करेक्ट आंसर 34 का सी हो जाएगा। 35, I am not interested, 35 के correct answer in buying a new car, तो 35 का ए करेक्ट आंसर है। 36, क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ चले तो A S S A option correct है, he is then he is strong, तो 36 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है 36 के बाद में 37 की तरफ आते हैं हम लोग। अब 37 आपको दिखाई दे रहा, art related to good handwriting, मतलब गुड हैंड राइटिंग लिखने वाले के लिए क्या शब्द इस्तेमाल किया गया है, तो 37 का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, कैलीग्राफी कहा गया है उसके लिए। क्या कहेगा साथियों? कैलीग्राफी। 38, 38 का करेक्ट आंसर यदि हम लोग कहते हैं I am, क्या आना चाहिए? 38 का बी अनएबल, 38 का B unable to finish my assignments. 39 दे, एक फिलिंग द ब्लैंक्स दिया हुआ है। 39 क्या आंसर है? C welcome, sorry will come. 39 का correct answer C, they will come when they are ready. Question number 40, प्रश्न क्रमांक 40, the cow is a useful animal, चालीसवें का correct answer C. 41, you can open this tin, तो 41 का करेक्ट आंसर दिया आप लोग देखेंगे तो क्या होना साथियों? C easily.
तो 41 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। चलते हैं 42 की तरफ। The newspaper boy delivers the newspaper daily to my house, daily is, तो 42 का B adverb of time. Daily किसके बता, बारे में बात कर रहा है? टाइम के बारे में बात कर रहा है। माय ड्रेस इज टू, तो 43 का correct answer loose, L double O S E, 43 का बी करेक्ट आंसर होगा। 44 एंटोनिम्स ऑफ ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल का अपोजिट क्या होगा? तो अगली। तो 48, 44 का करेक्ट आंसर बी, कुरूप जिसके लिए वर्ड आता है। 45 add prefix to word logical, तो 45 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, इलॉजिकल। क्या हो जाएगा? इलॉजिकल। अब आगे चलते हैं, 45 के बाद एक अनसीन पैसेज दिया हुआ है, ट्राइबल्स के बारे में कुछ बताया गया है। इन अनसीन पैसेज को आप वीडियो को रोककर आप एक बार रीड करिएगा, पढ़िएगा। पूरा अनसीन पैसेज मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। ये इसका पहला पैरा है, पहला पैराग्राफ आपको जो दिखाई दे रहा है फर्स्ट पैराग्राफ है। दूसरा और तीसरे पैराग्राफ की तरफ मैं चल रहा हूँ। यहाँ पर ये देखिएगा, यहाँ पर दिखा हुआ है to our advantage if only we treat them well and attempts to understand them, ऐसा कुछ दिया हुआ। उसके बाद में एक पैराग्राफ चल रहा है, वीडियो को पॉज करके वीडियो को रोककर इस पैराग्राफ का रीड आउट करिएगा, पढ़िएगा। हम सीधे चलेंगे क्वेश्चन के आंसर की तरफ, क्योंकि इसमें पूरा पढ़ूँगा और एक एक चीज़ को समझाऊँगा तो वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 46 आप लोग इसको पढ़िए, क्या लिखा हुआ, the tribals are the vanishing lot would means. तो 46 का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा C, they are fast disappearings. 46 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की तरफ। The people show study the properties of metals and apply finding to practical application are, तो उसके लिए एक वर्ड आता है मेटलर्जी। 47 का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी। 48 synonyms of inventions creations is, तो 48 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, इनोवेशंस। आगे चलते हैं question number 49, the meaning of very simple and not developed, तो 49 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, प्रिमिटिव्स। और 50वां प्रश्न साथियों मैं आप लोगों के लिए छोड़ रहा हूं, इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा। तो तीन प्रश्न मैंने आप लोगों के लिए छोड़े, एक तो प्रश्न क्रमांक 7, प्रश्न क्रमांक 17 और प्रश्न क्रमांक 50, ये तीनों अंग्रेजी के हैं। तो इनके, अ, जो आंसर हो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो I hope साथियों वीडियो लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं।
और यदि कुछ कमी है तो भी कमी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।